बागेश्वर धाम, मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले का वह पवित्र धाम जहां पर आचार्य धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री लोगों की अर्जी को सुनकर उनके जीवन की समस्या को समाप्त कर देते हैं। लेकिन बागेश्वर धाम में बढ़ती भीड़ को देखते हुए लोग जाने से कतरा रहे हैं। ऐसे में आपके मन में एक सवाल जरूर उठता होगा कि घर बैठे हम कैसे अपनी अर्जी लगाएं। तो आइए हम आपको बताते हैं कि आप बागेश्वर धाम में घर बैठे कैसे अर्जी लगा सकते हैं। दोस्तों, आपसे एक विनम्र निवेदन है, अगर आपने हमारे चैनल को अभी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। बागेश्वर धाम की अर्जी लगवाने का ये उपाय स्वयं आचार्य धीरेंद्र कृष्ण जी ने स्वयं बताया है कि आप घर बैठे अपनी अर्जी कैसे लगवा सकते हैं। बागेश्वर धाम में अर्जी लगाने के लिए सबसे पहले आपको धाम से टोकन लेना होगा, जिसके लिए आपको बागेश्वर धाम जाना होगा। बागेश्वर धाम में टोकन एक महीने में किसी एक विशेष तारीख को दिया जाता है, जिसमें महीने भर की टोकन वितरित किए जाते हैं। उस दिन आपको सबसे पहले बागेश्वर धाम बागेश्वर धाम पहुंचना होगा। बागेश्वर धाम में पहुंचने के बाद आपको सबसे पहले लाल वस्त्र तथा नारियल को लेकर अर्जी को बांध देना है। इसके बाद आपको टोकन ले लेना है। अब सवाल यह है कि कैसे लगाए बागेश्वर धाम में अर्जी। बागेश्वर धाम में टोकन लेने के बाद आपको मोबाइल फोन द्वारा महाराज के सेवक बता देंगे कि किस दिन आपकी अर्जी लगना है। उस दिन आपकी अर्जी लग जाएगी। लेकिन यदि उस दिन ज्यादा टोकन की वजह से आपकी अर्जी नहीं लग पाती तो, तो आप अपने घर से कैसे अर्जी लगवा सकते हैं। इसके लिए सिर्फ मंगलवार को आपको अपने घर पर लाल वस्त्र में नारियल को बांधकर अर्जी को अपने पूजा स्थल पर रख देना है। ओम बागेश्वराय नमः की एक एक माला करें। बागेश्वर बालाजी कृपा हुई तो आपकी अर्जी स्वीकार ली जाएगी। कैसे पता करें कि अर्जी स्वीकार हुई? यदि आप अपने घर पर अर्जी लगाकर चार दिन तक गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हैं और बागेश्वराय नमः माला करते हैं तो अर्जी स्वीकारने पर परिवार के किसी भी सदस्य को लगातार दो दिनों तक सपने में बंदर दिखाई लेंगे। यह बालाजी का साक्षात प्रमाण है। यदि आपको बंदर दिखाई नहीं देते हैं तो इसका मतलब आपकी अर्जी अभी स्वीकार नहीं हुई है। जब आपकी अर्जी लग जाए तो आप जब भी भविष्य में बागेश्वर धाम आए तो आप उस अर्जी को धाम में जाकर बांध दे। यदि ऐसा नहीं कर सकते हैं तो अपने घर पर ही सुरक्षित जगह पर रख ले। दोस्तों, इस तरह से आप भी श्री बागेश्वर धाम में अपनी अर्जी लगा सकते हैं।